हाई फ्रेंड्स आप सभी के फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है फ्रेंड्स आज कि इस वीडियो के मादम से कग 16 के बच्चों के लिए बिज्ञान के अती महत्पूर्ड वीडियो लेका चुक हो और आज कि इस वीडियो के मादम से साइंस के बहुत विकल्पी अती वाजरवाइस के पेपर में आसानी से यहां पे 90 परसेंट स्कोर करना चाहते हो तो वीडियो को सुरुच एंड तक देखना पड़ेगा और इस वीडियो के मादम से यहां पे टोटल आपका चववन नमर की त्यारी करवाने जा रहा हूं कितना नमर की चववन नमर का तो अब चाहते हैं चववन नमर की त्यारी कदम पूरा पूरा डिटेल में करना तो वीडियो सुरुच एंड तक देखना उसके पड़े वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में सारे लेकिन भी प्रेस कर देना चलिए सबसे पर यहां पर यहां पर लग उत्र रिए और यहां पर आति लागू उत्र पीट था यहां पर देख लो यह आपका द्रिघ उतर और यहां पे और चिंगन सब्सक्राइब कर दो li कि जीवन की उत्पती हुई थी जीवन की उत्पती सबसे पहले कहां पर हुई थी तो सागर में हुई थी कहां पर हुई थी सागर में अगला कोशन कि जाइगोट के गुण सुत्रों की संख्या होती है कितनी होती है तो 2 x होती है अगला कोशन पुछा गया है कि पराग नली मे नर युगमक की संख्या पाई जाती है, तो दो होती है, गतनी हम पाई जाती है है, 12, अगला कॉशन कि यक्रितー इस्त्रावित करता है, किसको इस्त्रावित करेगा तो पीत्राश को, किसको पीत रश को, एक जितना मैं कोशन करवा रहा है, सब खली त्यार कर लो, बोर्ड के पेपर में पका इसी में से कोशन पूछे जाएंगे ठीक ना और अगला कोशन जो पूछा गया है कि विटामिन का अच्छा इस्तरोत क्या होता है विटामिन सी किसा किसा था जाता है छट्य पस शंग्धों पाइचा है इसलों के पेपर में हर साल और बार पुछे जाते हैं ठीक ना कोशन क्या बोला जा रहे हैं कि नेत्र की समंजन छमता से क्या समझते हैं या क्या अभिप्राय है वेरी वेरी मोश्ट इंपरेंट कोशन इसे अपत्यार करके जरूर जाना वहरना बहुत बड़ी गलती करके जाओगे तो नेत्र की वह चमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समयोजित करके तथा दुरुस्त बस्तौवों को फोकसित कर लेता है क्या करता है सबसे पहल most important है और हर साल दो नंबर में पूछा जाता है अगला को फूछा गया है कि जूल बोल्ट सेट था कुलाम में क्या सम्मन्ध है तो बोल्ट बाबर क्या होता होता है जूल वार्टeking बीवे कुलाम भी बड फ क्या होता है फी बडर बॉल्ट रूपल्ट डबलू का मतलब क्या होता है जूल और यहां पर क्यूंग का मतलब खुलाम इस तरीके से समझ गए और अगला कुछन यहां पर एक नुमेरिकल है इसे समय लो कि यह जो नुमेरिकल पूछा गया है चार नमर में पूछा गया है अधाइसो बोल्ट पांच एम्पीर फ्यूज वाले परिपत में पचीस वाट की कितने बल्ब जल सकते हैं यह आप सभी को बताना है ठीक ना तो सबसे पहला हम करेंगे क्या प्रेशन नुसार जो भी हमाने डाटा दिया गए उसको लिखेंगे कि भी बोल्टेस कमान पचीस अड़ाइसो बोल्टेस दिया गया है धारा कम खतने कितने कि यह सबसे पहल है एक सबसे विल्एक कमद फाइच बीयाइस थे सब्सेघ्या नियां धिक वरिया कश्या प्रीक दियासर क्यिए तो यह कट जाएगा दस बारे में और दस पचे कितना हो जाएगा पचास बल्फ कितना बल्फ जलेंगे पचास बल्फ समझ गया अब यहाँ पर देखो अगला कोशन जो कि इससे भी जादा मोश्ट इंपोर्ण है कि चुम्बकी छेत्र की तिवर्ता तथा मात्रक एसाई पतत ठीक अगला कोशन एक समान चुमकी छेत्र में इस्थित धारावाई चालक पर लगने वाले बल का सुत्र लिखिए धारावाई चालक पर लगने वाले बल का सुत्र क्या होता है एफ बराबर बी आईल साइन ठीटा क्या होता है एफ बराबर बी आईल साइन ठीटा यह वेर सब्सक्राइब करें तो इसकी फोकॉस दूरी ज्यात करिए किस तरी किसे निकालोगे तो सबीट जान देओ कि एफ बराबर क्या होता है आर बाइट वहता है और आपको किसी का वह दिया है अब देखो अगला कोशन जो पूछा गया है कि एन एडीपी का पूरा नाम बताईए एन एडीपी का पूरा नाम फूल फाम पूछता है कभी-कभी तो निकोटी नैमाईड एडीअन डाई निक्लियो टाइड ठीक न इसका फासफेड इसका पूरा नाम होता है और यहां पर देखो अगला कोशन कि मेंडेलिफ का अवर्त नियम क्या होता है व्याख्या करिए कई बार पूचा गया है मेंदलिफ का अवर्थनियम या दिर्खाकर अवर्थसाड़ी के बारे मोग तो सातमर में कोशन पूछेगा तो मेंदलिफ का अवर्तनियम ये बोलता है कि इस अनियम का अनुसार तत्तो के भातिक और रसायनिक गूण उनके पर्मार भार के आवर्ती फलन होते हैं किसके फलन होते हैं तो पर्मार भार के होते हैं समझ गया है और देखो और यहाँ पे जो दिर्ग कोशन आते हैं सबसे लांग कोशन तो यह पुछा जाता है कि दूर देश्टी दोस क्या होते हैं इसका इसके दोस्ते पिरिद्व ब्यक्ति को लिए किस लेंज क्यों किया जाता है कि रड़ और समझाइए और इसका निवारण आप इस तरीके से करोगे कोशन इस तरीके से पुछता है यहां पर देखो दूर दिश्टी दोस्त इस दोस से फिरित ब्यक्ति को दूर की बस तू असपेश्ट दिखाई देती है परन्तु पास की नहीं दिखाई देती है ऐसे दोस्त कम क्या बोलते हैं दूर दिश्डी दोस्त मगर हो दीखाई हघा ज़गा इसका रिजयाो यह हुता है कि वक्रता कम हो जाती है देखो वक्रता क्या हो जाएग है यहां पर कम हो जाएगी तो फोकस बाहर बनने लाएगा था इसकी फोकस दूरी बढ़ जाएगी फोकस यहां पर था बनना था बढ़ के आ गया यहां सी यहां पर यहां पर फोकस यह अर विजक्त के लिए कि नेत्र लेंश यहां łatसे क्या बीच करेंगे चलिए आपर इंपोड़ेन को सांवारा कुछा जाता है निक्र दिश्टी दोस्थ की आ हता है समझ गए इसका रिजन क्या होता है तो नेत्र लेंज की वकरतात रिजय का बढ़ जाना वकरता का बढ़ जाना इसका बढ़ जाएगा उसमें क्या हो रहा था घर जाएगा लेकिन इसमें क्या हो रहा था बढ़ जाएगा और उसकी फोकस दूरी कम हो जाना देखो फोकस यहां चलिकाए तो समयूद करके सिध़र से बनाएगा अब चलिए हम नुमेरिकल को सOUT कर लेते हैं जो यह नोमेरिकल देख पूछेगा है कोई बार इन दोनों नुमेरिकल को आपको अच्छे स्तियार करके जाना है ठीक ना और बोड के पेपर में 90% पार करना चाहते हैं तो वीडियो को इस लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो ठीक ना चलिए कोशन क्या बोल रहा है कि नीचे दिय परिपत में ए तता बी के बीच बिंदू बी के बीच परिणामी प्रतिरोध का मान ज्याद करो यह परिपत दिया गया और इस परिपत में करना क्या है तुल्य प्रतिरोध का मान निकालना है ठीक ना सबसे पर हम करेंगे क्या यह जो आपका स्रीज में प्रतिरोध दिया ग तो धरीत तरहनलो कि यह तो इसको मांनली पीसिती औरल चमांत्र शंदी में हैं और गभाजाै स्तमांतर सेड़ी में फर्मूला क्या होता है प्रतिरोध निकालने का 1 by R2 बराबर 1 by R प्लस 1 by R तो इस R कमान 1 by 9 और इस तरीके से तो 2 by 9 इसको convert कर रूब लिए र 2 कमाने आजाए कितना 9 by 2 यानि कि 4.5 ओम इस तरीके सापको तो लिए प्रतिरोध निकालने कोशन बहुत यह सान होता है लेकिन बच्चे करते नहीं इसलिए दिक्कत हो जाता है वहां पर ठीक ना तो समझना है पाले उसके बाद हल करना है देखो यह कोशन साथ साथ नमर के कुशन है और कई बार बेवर के पीपर पूछा गया है अगला कुशन प अगल्य आपका यहां में फिग्रब नहीं मनाया है तो स्रेणिक करम में क्या होता है प्रतिरोध आर ब्रक्ष क्रणक ब्लस अ कि मैंद सभ्षा है आपका शोंतरोभ मांझ आजाएगा इसी does समांतर patrol निकालो के और मैं रMark प्लस 1 divided by r2 1 divided by r3 तोसलों वोनगार्ट शे प्लस 10 प्लस 10 प्लस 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 006 और 06 द क्लीगा और दो जोड़ना तो फार जान्ते है यहां पहले स्वाब को स्खानाों नीप पड़ेगा इस त फॉर्पर की πस पता इंक नीपसर घ्कrows, है को पूरा पूरे यहां पर चीजों को देखना है सबसे पहले बहुत भी कल्पिक को याद करना है उसके बाद अथी लग उतरी है फिर लग उतरी है फिर दिर्ग उतरी है फिर यहां पर नुमेरिकल को भी साल करना है ठीक ना इस तरीके सामने पूरा का पूरे यहां पर सेट कर जादे जादे इस वीडियो को स्यर करना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि तो सब्सक्राइब करके साथ में सारे भी लेकिन भी प्रेस कर लेना मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए जाए हिंद जाए भारत वन्देमात्रूम